प्रधान मंतरि नरेंदर मोधी ने वीडियो कान्फरेंसिंग के जरिये सभी राजियों और केंदर शासित प्रदेशों के श्रम मंतरियों के एक राष्चिश श्रम सम्मेलन को संबोधित किया इस दरान उन्होंने कहा कि अमरित काल के हमारे सपने को पूरा करने में भारत की श्रम शक्ति एहम भूमिका निभाएगी उन्होंने कहा कि विक्सित भारत की निर्मान के सपने को साकार करने में भारत की श्रम शक्ति की बहत्पून भूमिका रही है देश संगटित और असंगटित शेत्र में काम करने वाले करोड़ों श्रमिक सातियों के लिए निरंतर काम कर रहा है सबसे पहले बैभगवान तिरुपति बालाजी के चरणों में नमन करता हूँ जिस पवित्र स्थान पर आप सभी उपस्तित है वो भारत के स्रम और सामर्थ का साक्षी रहा है मुझे विश्वास है इस कान्फरेंस से निकले विचार देश के स्रम सामर्थ को मजबूत करेंगे मैं आप सभी को और विशेश रुपसे स्रम मंत्राले को इस आयोजन के लिए बढ़ाई देता साथियों इस पंदरा अगस को देश ने अपनी आजहादी के 75 वर्ष पूरे किये हैं आजहादी के अमरित काल में प्रवेश किया है अमरित काल में विक्स्तीद भारत के निर्मान के लिए हमारे जो सपने हैं जो आकांच्छाएं हैं उन्हें साकार करने में भारत की स्रम शक्ती की बहुत बड़ी भूमिका है इसी सोच के साथ देश संगठित और असंगठिक छेत्र में काम करने वाले करोड़ों स्रमिक साथियों के लिए निरंतर काम कर रहा हैं प्रधान मंत्री स्रमयोगी मांधन योजना प्रधान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना प्रधान मंत्री जीवन जोती बीमा योजनमा जैसे अनेक प्रयासों ने स्रमीकों को एक तरह का सुरक्षा कवच दिया है ऐसी योजनाओं की वजह से और संगटिक छेत्रके स्रमीकों के मन में ये भाव जगा है कि देश उनके स्रम का भी उतना ही सम्मान करता है हमें केंद्र और राज्य के ऐसे सभी प्रयासों को पूरी संवेदन सिल्ता से एक साथ लाना होगा ताकि स्रमीकों को उनका अधिकते अधिक लाब मिल सके इमर्जन्सी क्रेडिक लाइन गरेंटी स्कीम इसकी वज़े से लाखों छोटे उद्यों को मदद मिली है एक अधियन के मताबिक इसकीम की वज़े से करीब देड़ करोड लोगों का रोजगार जाना था वो नहीं गया वो रोजगार बच गया आज भारत फिर से दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ रही अर्थे ववस्ता बना है तो इसका बहुत बड़ा स्रे हमारे स्रमीकों को ही जाता है देश के हर स्रमीक को सामाजिक सुरक्षा के दायरे में लाने के लिए किस तरह काम हो रहा है उसका एक उधारन इस्रम पॉर्टल भी है ये पॉर्टल पिछले साल सुरू किया गया था ताकि असंगटित छेत्र के समिकों के लिए आधार से जुड़ा नेशनल डेटाबेस बन सके मुझे खुशी है कि इस एक साल में ही इस पॉर्टल से चार सो अलग-अलग शेत्रों में काम करने वाले करीब 28 करोड समिक जुड़ चुके है विशेश रुप से इसका लाप कंस्ट्रक्शन वर्कर्स को प्रवासी मद्दुरों को और डोमेश्टीक वर्कर्स को मिल रहा है भारत दुनिया के कई देशों के साथ माइग्रेशन एंड मोबिलिटी पार्टर्शिप एग्रिमेंट्स भी साइन कर रहा है देश के सभी राज्यों को इन अवसरों का लाब मिले इसके लिए हमें प्रयास बढ़ाने होंगे एक दूसरे से सिखना होगा मुझे विश्वास है कि हमारे ये सामुहिक प्रयास देश के वास्त्विक सामर्त को सामने लाने में अहम भूमी का निभाएंगे इसी विश्वास के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद और मुझे विश्वास है कि इन दो दिवेशिये चर्चा में आप नए संकल्ब के साथ नए विश्वास के साथ देश की स्रम सक्ति के सामर्त को बढ़ाने में सफल होंगे बहुत बहुत धन्यवाद और अधिक खबरों के लिए आप हमारी यूट्यूब चैनल दैनिक इंडिया दरपन को अभी सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन के लिए बैल आइकन को प्रेस करना ना भूले